navratro की सभी व्यूअर्स को हार्दिक शुभकामनाएं। आज Navratri का थर्ड डे है, जो कि माता चंद्रघंटा का दिन है। चंद्रघंटा माता हमें इनर पीस और चैलेंजेस से लड़ने के लिए शक्ति देती हैं और दूध से बनने वाला भोग इन्हें बहुत प्रिय है। तो आज मैं बना रही हूँ Samak ke chawal ki kheer. थोड़ा सा ट्विस्ट देकर हम इसको बनाएंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर Samak के चावल लिए हैं। मैं यहाँ पे तीन चम्मच के करीब Samak के चावल ले रही हूँ। एक्चुअल में ये चावल नहीं होते हैं, ये मिलेट्स होते हैं जो कि व्हाइट कलर के होते हैं और सूजी से थोड़ा सा इनका साइज बड़ा होता है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच साबूदाना। ये नॉर्मल साइज वाला साबूदाना है, एक इससे थोड़ा बड़ा आता है और एक इससे छोटा भी आता है, तो मैंने मीडियम साइज वाला साबूदाना लिया है। अब मैं इसको वॉश कर लूँगी बिल्कुल अच्छे से। तो इसमें पानी ऐड करेंगे और दो से तीन बार इसको वॉश कर लेंगे कि इसमें जितने भी डर्ट और डस्ट है वो बाहर निकल जाए। और थोड़ा सा पानी डाल के इसको सोक होने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए। और अब मैं यहाँ पर एक बर्तन ले रही हूँ, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ दो कप दूध, जो कि बिल्कुल आधा किलो दूध है। और ये मैंने फुल फैट दूध लिया है। अगर आप फुल फैट दूध नहीं ले रहे हैं तो आप इसको तीन कप ले सकते हैं। और अब दूध को हम रख देंगे हाई फ्लेम पर, जिससे कि इसमें उबाल आ जाए। पर इस तरह से हम इसको थोड़ा सा चलाते रहेंगे कि तली पे दूध ना लगे और नीचे से ना जले। दूध में उबाल आने तक का वेट करते हैं। इतना कुछ ड्राई फ्रूट्स को हम चॉप कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे मुट्ठी भर काजू लिए हैं, जिसको हम बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लेंगे, या फिर जैसे आपको सूटेबल लगे आप वैसे चॉप कर सकते हैं। साथ ही में मैं जो यहाँ पर सेकंड ड्राई फ्रूट ले रही हूँ वो ले रही हूँ बादाम। तो बादाम को भी मैं बिल्कुल बारीक चॉप कर लूँगी। और खीर में एक बढ़िया सा फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर दो हरी इलायची ली है, उसको मैं बिल्कुल अच्छे से क्रश कर लूँगी और इस तरह से खोल लूँगी। तो बीज भी इसके हम इस तरह से बाहर निकाल लेंगे। छिलका और बीज हम दोनों ही खीर में ऐड करेंगे, तो इसे भी हम साइड में रख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, दूध में उबाल आ गया था और इसके ऊपर मलाई भी आ गई है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने सोख करके Samak के चावल और साबूदाना रखा था ना। और एक बार आप इस तरह से हाथों से चेक कर लीजिएगा कि ये साबूदाना जो है वो बिल्कुल अच्छे से भीग चुका है या नहीं। अगर वो बिल्कुल अच्छे से भीग गया है और इस तरह से टूट रहा है तो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो सबसे पहले इसमें जो भी एक्सेस वाटर है वो हमें डिस्कार्ड कर देना है और फिर इसको ऐड कर देंगे हम दूध में। यहाँ पर अब हम मीडियम फ्लेम पर वर्क कर रहे हैं। दूध में ऐड कर देने के बाद हमें इसको चलाते रहना है और जैसे ही उबाल आ जाए तो हम फ्लेम को बिल्कुल सिम कर देंगे और इसको पकने के लिए रख देंगे। जब ये थोड़ी सी गाढ़ी हो जाए और इस कंसिस्टेंसी में आ जाए जैसे कि ये है, फिर हम इसमें ऐड कर देंगे चॉप करे हुए ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स के साथ साथ हम यहाँ पे जो हमने इलायची को क्रश करके रखा था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। बिल्कुल अच्छे से इनको मिक्स कर देंगे और दोबारा से पकने के लिए रख देंगे। ये थोड़ा सा और गाढ़ा कंसिस्टेंसी में आ जाए, यानी कि थोड़े से थिक और हो जाए। और इससे क्या होगा ना, जो हमने इसमें ड्राई फ्रूट्स ऐड करे हैं वो भी इसके साथ साथ पक जाएंगे और जो हमने इलायची ऐड करी है वो भी इसमें अपना फ्लेवर छोड़ देगी।
बीच-बीच में हम इसको चलाते रहेंगे, ज़्यादा देर के लिए हमें इसको ऐसे ही नहीं छोड़ना है। तो देखिए ये थोड़ी सी और थिक हो गई है, बिल्कुल इस कंसिस्टेंसी पे हम अब इसमें ऐड कर देंगे चार चम्मच चीनी। चीनी को हमें स्टार्टिंग में ऐड नहीं करना है क्योंकि थिक कंसिस्टेंसी होने में खीर में थोड़ा टाइम लग जाता है। मैं यहाँ पर चार चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ, यानी कि जितना हमने सामक के चावल और साबूदाना लिया था उतनी ही हमें चीनी ऐड करनी है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट मिठास आता है, ना ज़्यादा तेज़ लगता है और ना बिल्कुल फीका लगता है। तो जैसे कि मैंने तीन चम्मच सामक के चावल लिए थे और एक चम्मच साबूदाना लिया था, तो उसको ही गिनकर हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। तो देखिए खीर हमारी बिल्कुल बढ़िया से बनके तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब सर्व कर लेते हैं। हल्का सा हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे पहले पाँच से दस मिनट के लिए, थोड़ी सी और ये थिक हो जाती है।
और।
और अब हम इसको गार्निश कर देंगे आलमंड फ्लेक्स से। ये खीर बिल्कुल बनके तैयार हो चुकी है भोग लगाने के लिए। आप व्रत में इसको कंज्यूम कर सकते हैं, साथ ही में आप माता को भी भोग लगा सकते हैं। और Navratri का जैसे कि आज थर्ड डे है तो ये माता को भोग लगाना आप बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर ये recipe पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ ही में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Navratri से रिलेटेड फलाहार की recipe इस चैनल पे आपको मिलती रहेगी।